हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये Class 6 का हिंदी बुक है, Ch 4 है और इस चैप्टर का नाम है अगस्त क्रांति। अगस्त क्रांति अगस्त के महीने में हुआ है, इसीलिए अगस्त क्रांति बतला रहा है यहाँ पे। तो ये क्रांति भारत छोड़ो आंदोलन जो है उसी के बारे में बतलाया गया है अगस्त क्रांति। तो ये जो है अगस्त से पहले शुरू हुआ था, लेकिन अगस्त में सबसे ज़्यादा प्रभावशाली रहा और अगस्त के महीने में ही हमारा देश आज़ाद भी हो गया था, इसलिए इसका नाम दिया गया है अगस्त क्रांति। तो हम लोग इस चैप्टर को पढ़कर देखते हैं। क्रिप्स योजना के असफल होते ही सारे देश में विद्रोह एवं असंतोष की लहर दौड़ गई। इस संबंध में गांधी जी ने 26 अप्रैल 1942 के हरिजन पत्र में अपने विचार प्रकट किए। उनके इसी लेख में सर्वप्रथम भारत छोड़ो का नारा लगाया गया था। उन्होंने लिखा था, यदि अंग्रेज भारत को उसके भाग्य के भरोसे सिंगापुर की भांति छोड़ दे तो अहिंसक भारत को इससे कुछ हानि ना होगी। एक योजना था क्रिप्स योजना, तो वो असफल हो गया था। जैसे ही असफल हो गया वैसे ही पूरे देश में विद्रोह, असंतोष की लहर दौड़ गई, विद्रोह फैल गया। इस संबंध में गांधी जी ने 26 अप्रैल 1942 को अपने समाचार पत्र हरिजन में अपने विचार प्रकट किए थे और उसी में सबसे पहले उन्होंने भारत छोड़ो का नारा लगाया था। और वे उसमें बतलाए थे कि सिंगापुर जिस तरह से सिंगापुर अमेरिका में है, तो जिस प्रकार से सिंगापुर को वे अपने हाल में छोड़ दिए थे, उसी तरह को अगर इंडिया को भी छोड़ दिया जाए तो इंडिया में किसी भी तरह की कोई नुकसान हानि नहीं होगा। गांधी जी के भारत छोड़ो नारे के महत्व को सारे देश ने एक स्वर से स्वीकार किया। 14 जुलाई 1942 को वर्धा में कांग्रेसी नेता एकत्रित हुए और सबने भारत छोड़ो का प्रस्ताव एक स्वर से स्वीकार कर लिया। इस प्रस्ताव में कहा गया था, भारत में ब्रिटिश शासन का अंत अति शीघ्र होना चाहिए। तो वे जो उस लेख में बतलाए थे भारत छोड़ो के नारे के बारे में, तो इसको सभी ने स्वीकार किया। उस समय एक ही राजनीतिक पार्टी हुआ करती थी, कांग्रेस। तो कांग्रेस में जितने भी नेता थे, तो कांग्रेस में जितने भी हिंदुस्तान के बड़े-बड़े लीडर थे वो सारे उसी में थे। तो उन लोगों ने गांधी जी के इस प्रस्ताव को मान लिया कि भारत छोड़ो आंदोलन होना चाहिए। और इस प्रस्ताव के अंतर्गत ये कहा गया कि अब हिंदुस्तान ब्रिटिश शासन से जल्द ही आज़ाद हो जाएगा। 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो का नारा बुलंद करने के लिए अखिल भारतीय कांग्रेस महासमिति की एक विशेष बैठक बम्बई, जिसे अब मुंबई के नाम से जाना जाता है, वहाँ पे बुलाई गई। गांधी जी ने अपने भाषण में यह घोषणा की कि इस क्षण से आप में से हर एक अपने को आज़ाद आदमी या आज़ाद औरत समझे। 8 अगस्त 1942 को ये जो भारत छोड़ो आंदोलन था उस समय से बहुत मतलब प्रभावशाली हो गया और वहाँ पे अखिल भारतीय कांग्रेस महासमिति, ये एक संस्था है, उसके द्वारा एक बैठक हुई, एक बहुत बड़ा मीटिंग हुआ मुंबई में, और वहाँ पे बतलाया गया कि आप लोग सभी इसी समय से अपने आप को आज़ाद समझें।
हम भारत को आज़ाद कराएंगे या इस कोशिश में मर जाएंगे। हर किसी की यही इच्छा थी कि हाँ, या तो हमारा देश आज़ाद हो जाए या फिर हम आज़ादी के लिए लड़ते लड़ते अपनी जान दे देंगे। उसी रात यह प्रस्ताव भारी बहुमत से पास हुआ कि यदि अंग्रेज भारत को शीघ्र स्वतंत्र नहीं कर देते तो हमें अपनी आज़ादी की लड़ाई अभी से प्रारंभ कर देना चाहिए। सभी लोगों ने ठान लिया कि इसी समय से, जो गांधी जी भाषण दे रहे थे उसी समय से ठान लिया कि या तो अब आर पार की लड़ाई होगी या तो हम रहेंगे या अंग्रेज रहेंगे। इस प्रस्ताव से ब्रिटिश सत्ता का सिंहासन हिल गया। इस प्रस्ताव को ठुकरा कर 8 अगस्त 1942 को आधी रात के बाद और 9 अगस्त के सूर्योदय से पूर्व गांधी जी, कांग्रेस अध्यक्ष मौलाना आज़ाद, नेहरू, पटेल तथा अन्य प्रमुख नेता गिरफ्तार कर किसी अज्ञात स्थान को भेज दिए गए। एक सप्ताह के भीतर कांग्रेस के सभी छोटे बड़े नेता व कार्यकर्ता जेलों में बंद कर दिए गए। सारे देश में गिरफ्तारियों का दौर शुरू हो गया। सरकार ने जानबूझकर जनता के आक्रोश को उभारा। परिणामतः सारे देश में विरोध की लहर दौड़ गई। जब ये प्रस्ताव पास हो गया, भारत छोड़ो आंदोलन जब शुरू हो गया तो 8 तारीख को शुरू हुआ और 9 तारीख रात से ही, 9 तारीख रात से ही सब जितने भी बड़े बड़े लीडर थे सबको गिरफ्तार कर लिया गया और सभी बड़े लीडर्स को अज्ञात स्थान, मतलब किसी को कहीं पता ना चले कि कहाँ पे वे रखा गया है। और इस तरह के जितने भी छोटे बड़े लीडर थे सभी को जेलों में बंद करने, मतलब गिरफ्तार करके बंद किया जाने लगा। जब सरकार को जनता ने इस प्रकार का कदम उठाते हुए देखा तो जनता और भड़क गए, उसके खिलाफ और तेजी से विद्रोह करने लगे। लेकिन हर हाल में जनता को एक लीडर की आवश्यकता पड़ता ही पड़ता है किसी भी आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए। 9 अगस्त 1942 को मुंबई के गवालिया मैदान में अभूतपूर्व दृश्य था। अगस्त क्रांति के इतिहास में यह स्थान अत्यधिक महत्व रखता है। उस दिन सारे स्वयंसेवक एवं स्वयंसेविकाएं नारंगी रंग की पोशाक पहनकर मैदान में जमा हो गए। भूला भाई देसाई के सुपुत्र ने तिरंगा झंडा अपने हाथ में ले रखा था। तभी एक गोरे सार्जेंट ने उस, उनसे कहा, इस मैदान पर अब पुलिस और फौज का अधिकार हो गया है, इसलिए आप अपने स्वयंसेवकों को यहाँ से तत्काल हटा लें, अन्यथा हम अश्रु गैस का प्रयोग करेंगे। इसके बाद जब गिरफ्तारियां शुरू हो गया तो सभी लोग, लगभग जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोग इकट्ठा हो सकते थे उतने सारे लोग गवालिया नाम का मैदान में, जो कि मुंबई में है, वहाँ पे सब जमा हो गए। और सभी लोगों ने नारंगी कलर का वस्त्र पहना हुआ था। भूला भाई देसाई, अब इस तरह का नाम दिया हुआ है। तो कई सारे लोग ऐसे हैं स्वतंत्रता की लड़ाई लड़े हैं जिनका नाम भी हम लोगों को पता नहीं है, बहुत सारे लोग हैं। उनके पुत्र अपने हाथ में तिरंगा झंडा ले रखे थे और एक अंग्रेज उसको बोल रहा है कि ये फील्ड जो है पूरा पुलिस और फौज ने घेर रखा है, अगर आप यहाँ से नहीं हटते हैं तो हम लोग आंसू गैस का प्रयोग करेंगे।
और फिर ऐसा ही हुआ। यहाँ पे पिक्चर देख रहे हैं श्रीमती अरुणा आसफ अली, उस समय ये लीडर बनकर वहाँ पे आई और जनता के मन में आत्मविश्वास जगाई कि अंग्रेज हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। यहाँ पे हम लोग पढ़ते हैं, तभी वहाँ श्रीमती अरुणा आसफ अली का ओजस्वी भाषण हुआ। ओजस्वी भाषण एक लीडर का ये सबसे बड़ा हथियार होता है। भाषण समाप्त करके उन्होंने तिरंगा झंडा फहरा दिया। सार्जेंट के आदेश पर अश्रु गैस के गोले छोड़े गए, पर जनता टस से मस नहीं हुई। सार्जेंट ने पुलिस को एक बार फिर धुआंधार अश्रु गैस छोड़ने का आदेश दिया। जब उन्होंने भाषण दिया उसके बाद जनता में एक विश्वास आ गया और वे कहीं भी इधर उधर नहीं गए। अश्रु गैस छोड़ा गया लेकिन फिर भी वे हिले नहीं। फिर से एक बार धुआंधार आंसू गैस छोड़े गए, लेकिन फिर क्या हुआ, अश्रु गैस के प्रारंभ होते ही भीड़ के नेता ने सबको लेट जाने की आज्ञा दी। गैस जो होता है हर हाल में वो ऊपर की ओर जाता है, इसीलिए सबको लेटने के लिए कहा गया, क्योंकि अगर वे लेट जाएंगे तो उस गैस से उनको ज़्यादा इफेक्ट नहीं होगा और फिर वो जल्दी ही गैस जो होता है ऊपर चला जाता है। दो मिनट तक लेटे रहने के बाद सारी भीड़ फिर खड़ी हो गई। जब गैस जो है दो मिनट तीन मिनट बाद जो है सब सारा तो ऊपर चला जाएगा, ऊपर चला जाने के बाद फिर इफेक्ट होने वाला नहीं है, इसीलिए फिर से वे खड़े हो गए। जब भीड़ पर अश्रु गैस का प्रभाव नहीं हुआ तो पुलिस ने लाठीचार्ज शुरू कर दिया। सरदार पटेल की सुपुत्री कुमारी मणिबेन पटेल को भी कई लाठियां लगी। इतना होते हुए भी उन्होंने गिरफ्तार ना होने का निश्चय किया। तो सबसे बड़ी बात यहाँ पे यह है कि अश्रु गैस तो चलाए गए, सब कुछ हुआ, लेकिन वे कहीं हटे नहीं और इस पर पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया, लाठीचार्ज का आदेश दे दिया। और यहाँ पे देख रहे हैं सरदार पटेल की बेटी है। उस समय जब हमारा देश गुलाम था उस समय लोग एक सुविधाओं वाली ज़िंदगी के बारे में नहीं सोचते थे। अब देख रहे हैं, इनको देखकर नहीं लगता कि ये एक सुखी जीवन जीते होंगे, उस तरह की नहीं है। तो उस समय के लोग, उस समय की देश की जो हालत था उसके वजह से वे लोग सिर्फ देश के बारे में सोचते थे, अपनी क्या हाल है उससे कोई मतलब नहीं, और होना भी चाहिए इस तरह की चीज़। तो इस तरह से सरदार पटेल की बेटी जो है उनको भी चोटें लगी, वे भी लाठियां खाई और गिरफ्तार नहीं होने का निश्चय किया। ये बड़ी बात है, क्योंकि अगर गिरफ्तार हो जाते हैं फिर अंग्रेज़ों का चारा चल जाएगा, इसीलिए किसी भी हाल में वे गिरफ्तार नहीं हुई। यहाँ पे देख रहे हैं ये पिक्चर, इतने बड़ी संख्या में लोग अंग्रेज़ों के खिलाफ खड़े थे। ये तो फिर भी एक जगह की है, पूरा देश के लोग अंग्रेज़ों के खिलाफ खड़े हो गए थे। तभी अंग्रेज़ों को पता चला कि नहीं, अब जो है इस देश पे शासन करना मुमकिन नहीं है। यह निश्चित धारणा थी कि गिरफ्तारी से बचकर समस्त देश में आंदोलन को संगठित करना अधिक उपयुक्त रहेगा। ये बहुत बड़ी सोच है कि अगर हम गिरफ्तार हो जाते हैं तो फिर जनता को संभालने के लिए कोई चाहिए, क्योंकि जनता अगर कोई घटना घट जाता है तो फिर जनता अपने घरों में चले जाते हैं।
उसको आत्मविश्वास भरने के लिए कोई चाहिए, कोई लीडर चाहिए, तभी जनता काम करती है। तो यही चीज़ इनके मन में आया कि पूरे देश में आंदोलन को संगठित करना अधिक उपयुक्त रहेगा, तो इसीलिए वो गिरफ्तार नहीं हुई। मुंबई की इस घटना का समाचार दो घंटे में ही देश भर में फैल गया। मुंबई नगर में पूर्ण हड़ताल शुरू हो गई। अनेक बसें और ट्रामें जला दी गई, यातायात बंद कर दिया गया, तार और टेलीफोन के खंभे उखाड़ दिए गए। इस प्रकार सारी मुंबई में क्रोधाग्नि प्रज्वलित हो उठी। इतनी बड़ी घटना अगर घट जाए देश में तो तुरंत ही फैल जाता है खबर इसका, और इसी तरह से दो घंटे में पूरे देश में फैल गई। पूरा मुंबई में कई सारे बसें जला दी गई, ट्राम जला दी गई, किसी भी तरह से यातायात जो है चल नहीं रहा था उसको बंद कर दिया गया, टेलीफोन के खंभे उखाड़ दिए गए। इससे क्या होता है, संचार का साधन प्रभावित हो जाता है, एक अंग्रेज दूसरे अंग्रेज से संपर्क नहीं कर सकता। इसीलिए इससे क्या होगा कि उसका फ़ायदा इंडियन लोगों को मिलेगा और जिसका फ़ायदा मिला भी। मुंबई के धुलिया ज़िले में नंदरबर नामक एक छोटा सा शहर है। 9 अगस्त को जब विद्यार्थियों ने यह सुना कि देश के गणमान्य नेता मुंबई में गिरफ्तार कर लिए गए हैं तो उन्होंने एक छोटा सा जुलूस निकाला। इसमें पाँच वर्ष से लेकर पंद्रह वर्ष तक के छात्र थे, साथ में कुछ लड़कियां भी थी। जब यह जुलूस बाजार से गुजर रहा था तभी पुलिस इंस्पेक्टर ने उन मासूम बच्चों पर गोली चलाने का आदेश दिया। एक चौदह वर्ष का बालक उस जगह पर जाकर खड़ा हो गया जहां पर झंडा फहरा था। पुलिस की गोली उसके पैरों में लगी, लेकिन पुलिस ने तब तक गोली चलाना बंद नहीं किया जब तक कि उसके प्राण पखेरु नहीं उड़ गए। तो देश की आज़ादी के लिए जितने भी बड़े लोग थे वे तो लगे हुए थे, बच्चे भी लगे हुए थे, क्योंकि वे जानते थे कि देश, आज़ाद देश में सांस लेना क्या होता है। तो बच्चों ने भी इसमें कुर्बानियाँ दी है। जैसे कि यहाँ बतलाया जा रहा है, नंदरबर नामक एक जगह, एक छोटा सा शहर था, वहाँ के बच्चों ने एक जुलूस निकाला क्योंकि सारे लीडर्स को गिरफ्तार कर लिया गया था, तो अंग्रेज़ों के खिलाफ इसलिए जुलूस निकाला था। एक शांतिपूर्वक जुलूस था, लेकिन फिर भी अंग्रेज़ों को यह बर्दाश्त नहीं हुआ और उन लोगों ने बच्चों पे गोलियां चला दी। इस प्रकार मुंबई में अनेक स्थानों पर पुलिस ने मनमाने ढंग से अत्याचार किए। पूना में भी बेकसूर स्त्रियों को गोलियों से भुना गया। उस समय हिंदुस्तानियों को मारने के लिए कोई बड़ी वजह की आवश्यकता नहीं पड़ती थी। छोटी छोटी वजहों में भी उन लोग गोलियां चला दिया करते थे ताकि लोगों में डर बना रहे और उसका शासन चलता रहे। इसका कारण यही था। मुंबई में क्रांति की जो ज्वाला सुलगी थी वह धीरे धीरे संपूर्ण देश में फैल गई। महात्मा गांधी का भारत छोड़ो का नारा संपूर्ण देश का नारा हो गया और देशवासी उनके मूल मंत्र करो या मरो को सफल बनाने में जी जान से जुट गए। जिस समय गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया था उस समय लोगों को एक मंत्र दिया था, एक नारा दिया था, करो या मरो। तो लोग उसको बहुत गंभीरता से लिए और इसका एक ही मतलब है कि या तो देश को आज़ाद कराना है या फिर देश के लिए निछावर हो जाना है। और इस तरह से जब उनके मन में भावना आ गया तो फिर अंग्रेज़ों को मजबूरन हमारे देश को आज़ाद करना पड़ा और इस तरह से हमारा देश आज़ाद हो गया पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है।
सबसे पहले यहाँ पे शब्दार्थ दिया हुआ है, जो हिंदी का हिंदी मीनिंग और इंग्लिश मीनिंग भी दिया हुआ है। इसको कम से कम एक दो बार ज़रूर पढ़ें इसको। और यहाँ पे टू नंबर में उत्तर दीजिए, इसमें सात क्वेश्चन दिया हुआ है। और यहाँ पे थ्री नंबर में सोचो और बताओ, इसमें भी छोटा क्वेश्चन दिया हुआ है। और इसके आगे क्वेश्चन नंबर फोर में रिक्त स्थानों को भरो। क्वेश्चन नंबर फाइव में कुछ तारीख दिया हुआ है, डेट दिया हुआ है और इसमें क्या घटना घटा था उसके बारे में लिखने के लिए कह रहा है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के देता हूँ। यह है चैप्टर फोर का क्वेश्चन आंसर। क्रिप्स योजना के असफल होते ही क्या हुआ? क्रिप्स योजना के असफल होते ही सारे देश में विद्रोह एवं असंतोष की लहर दौड़ गई। महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम कब भारत छोड़ो पर अपने विचार प्रकट किए? महात्मा गांधी ने 26 अप्रैल 1942 को अपने हरिजन नामक पत्र में सर्वप्रथम भारत छोड़ो का विचार प्रकट किए। भारत छोड़ो का नारा बुलंद करने के लिए कब और कहां बैठक आयोजित की गई? भारत छोड़ो का नारा बुलंद करने के लिए 8 अगस्त 1942 को मुंबई में अखिल भारतीय कांग्रेस महासमिति की बैठक बुलाई गई। गांधी जी ने बैठक में क्या घोषणा की? मुंबई अखिल भारतीय महासमिति की बैठक में गांधी जी ने यह घोषणा की कि इसी क्षण से आप में से हर एक अपने को आज़ाद आदमी या औरत समझें। ग्वालिया मैदान के अभूतपूर्व दृश्य का वर्णन अपने शब्दों में करो। ग्वालिया मैदान का दृश्य अभूतपूर्व था। सभी स्वयंसेवक नारंगी पोशाक में एकत्रित थे। पुलिस वालों ने मैदान को अपने अधिकार में कर अश्रु गैस छोड़े। अरुणा आसफ अली ने ओजस्वी भाषण दिया तथा तिरंगा झंडा फहरा दिया। जब आंसू गैस से भी भीड़ पीछे नहीं हटी तो पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया। मनीबेन पटेल को भी लाठियां लगी। ब्रिटिश पुलिस लाठीचार्ज क्यों किया? ग्वालिया मैदान से भीड़ नहीं हटने पर पुलिस ने लाठीचार्ज किया। नंदरबर नामक स्थान पर क्या घटना घटी? नंदरबर में नेताओं की गिरफ्तारी के विरोध में पाँच से पंद्रह वर्ष के बच्चों द्वारा जुलूस निकाला गया। इस जुलूस में एक चौदह वर्ष के बच्चे को गोलियों से भून दिया गया। क्वेश्चन नंबर थ्री, सोचो और बताओ, इस क्रांति को अगस्त क्रांति क्यों कहा गया? यह क्रांति अगस्त में ही सबसे अधिक प्रभावशाली रहा। भारत छोड़ो का नारा किनके लिए दिया गया? ब्रिटिश शासन के लिए। करो या मरो से क्या आशय है? देश की आज़ादी के लिए लड़ो या देश के लिए स्वयं को बलिदान कर दो। क्वेश्चन नंबर फोर रिक्त स्थानों को भरने के लिए कहा गया है और इसका यहाँ पे डायरेक्ट आंसर दिया गया है, आप इसको देखकर अपने बुक में भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव जिसमें बताने के लिए कहा गया है, तो क्या बताने के लिए कहा गया है, यहाँ पे कुछ डेट्स दिया हुआ है और इसमें क्या हुआ था उसके बारे में बतलाने के लिए कहा गया है। 26 अप्रैल 1942 गांधी जी ने हरिजन नामक पत्र में भारत छोड़ो का विचार प्रकट किए।
14 जुलाई 1942 सभी कांग्रेसी नेता वर्धा में भारत छोड़ो का नारा स्वीकार किए। 8 अगस्त 1942 मुंबई में भारत छोड़ो का नारा बुलंद करने के लिए कांग्रेस महासमिति ने बैठक की। 9 अगस्त 1942 मुंबई के ग्वालिया मैदान में अरुणा आसफ अली ने तिरंगा झंडा फहरा दिया। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स में भाषा अध्ययन व्याकरण से कुछ क्वेश्चन दिया हुआ है। इत प्रत्यय के शब्द, यहाँ पे इत प्रत्यय के शब्द बनाने के लिए कहा गया है। तो प्रमाण जोड़ इत बराबर प्रमाणित, पीड़ा जोड़ इत बराबर पीड़ित, ये शब्द बनेंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री में विलोम शब्द लिखने के लिए कहा गया है। हिंसक का अहिंसक, न्याय का अन्याय, ज्ञान का अज्ञान, योग्य का अयोग्य और धर्म का अधर्म। क्वेश्चन नंबर फोर, मुहावरों के अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग करें। तो यहाँ पे कुछ मुहावरे दिए हुए हैं, जैसे कि टस से मस ना होना, अपनी बात पे अड़े रहना। पुलिस के द्वारा आंसू गैस छोड़े जाने पर भी भीड़ टस से मस ना हुई। यहाँ पे मैंने चैप्टर से संबंधित वाक्य बना दिया है, आप इसके अलावा दूसरा वाक्य भी बना सकते हैं। क्रोध की अग्नि में जल उठना, अत्यधिक क्रोधित हो जाना। सभी प्रमुख नेताओं को गिरफ्तार कर लिए जाने पर पूरा देश क्रोधाग्नि में जल उठा। गोलियों से भून डालना, गोली मारकर हत्या कर देना। जुलूस में शामिल बच्चों को भी अंग्रेजों ने गोलियों से भून डाला। प्राण पखेरु उड़ जाना, मृत्यु हो जाना। गोली लगने वाले बच्चे का प्राण पखेरु उड़ गया। जी जान से जुटना, कड़ी मेहनत करना। देश को आज़ाद कराने के लिए सभी देशवासी जी जान से जुट गए। और यहाँ पे ये चैप्टर समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारा वीडियो हेल्पफुल होता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगले वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।